ही खींच लेना है। और अगर आपने अभी बरोबर से ऐसे चिपकाया नहीं इसको, तो फिर इसको कितनी भी प्रेस मारो ये बरोबर नहीं बैठने वाला, ठीक है। अभी क्या है दोस्तों, यहाँ पर हमको Western Patti बनाना है। तो देखिए पट्टी जब लगाते हैं ना अपन, तो गले पर देखिए ऑटोमेटिक अंदर की तरफ जा रही है, ठीक है। तो जब ऐसी अंदर तरफ जाएगी अपनी पट्टी, तो इसको हम यहाँ मोड़ लेंगे ऐसे, और फिर इधर पलटाएंगे तो बिल्कुल फिनिशिंग में दिखेगी। कैसे दिखेगी चलिए बताता हूँ। तो आप देखिए, अगर आपने यहाँ तक video देख लिया है तो video पूरा देख लेना। अब मेरे ये जो दोनों हाथ है ना, ये कैसे काम करते हैं पाइपिंग को बरोबर लाने में। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के इस नए video में। और देखिए दोस्तों, ये मैंने कल ब्लाउज की cutting बताई थी ना, यहाँ पर थंबनेल दिख रहा है, उसको देख लेना। और प्ले लिस्ट पर भी इसका video डला हुआ है, वहाँ से आप देख सकते हैं। मैंने क्या किया है, यहाँ पर आपको Western Patti बनाना सिखाया है। और ये जो Western Patti बनाने का तरीका बताया है ना, इस पट्टी पर कहीं पर भी प्रेस का कोई इस्तेमाल नहीं है। लेकिन देखिए ये बिल्कुल गोल आई है पट्टी, इस तरफ भी गोल आई है एकदम गले पर, और यहाँ देखिए यहाँ पर भी गले पर पूरी गोल आई है पट्टी, ठीक है ना। और इसको मैंने बिना प्रेस के बनाया है, यहाँ पर कोई प्रेस का इस्तेमाल नहीं किया है। तो इसका क्या तरीका है बनाने का, पूरा video देख लेना। आज के बाद आपको किसी से भी नहीं पूछना पड़ेगा कि Western Patti का ब्लाउज कैसे बनता है। देखिए दोस्तों, मुझे कमेंट कई बार आ चुकी थी कि सर जो भी ब्लाउज आप बनाते हैं ना, उसको डिफरेंट कलर के धागे से बनाया करो, ताकि हमको समझ जाए कि हम क्या करना चाहते हैं और कैसे अपने को ब्लाउज को बनाना चाहिए। तो डिफरेंट कलर का जब आपको धागा रहेगा तो एक एक सिलाई क्लियर दिखेगी, जैसे ये चौक क्लियर दिख रहा है, क्योंकि हम आपको सिखाने के लिए ही video बना रहे हैं। तो उसके हिसाब से मैं आज आपको डिफरेंस कलर में ब्लाउज का धागा लगाकर सिलाई सिखा रहा हूँ। अगर आपको video पसंद आए तो लाइक करना, चैनल पर न्यू है तो सब्सक्राइब करना, और ये जो आइडिया मैं बताऊंगा इसको फॉलो करना, बहुत आपको हेल्प हो जाएगी। अभी ये मेरी हाई पट्टी है, ये मेरी हुक पट्टी है, ठीक है। हुक पट्टी को मैं ऐसे मोड़ लूँगा पहले, आपको भी ऐसे ही करना है, हुक पट्टी ऐसे ही बनेगी आपकी भी। ये हाई पट्टी है, हाई पट्टी को हम क्या करेंगे, ये सीधा वाला भाग जो जोड़ेंगे इसको छोड़ देंगे, ये साइड वाला भाग हम फोल्ड करेंगे। पहले यहाँ देखेंगे, जैसे हमारा निशान है ये वाला, एक तरफ से सीधा एक तरफ से ऐसा राउंड में, तो ऐसे ही हमको सिलाई लगाना है। कैसे लगाएंगे, ये देखिए दोनों तरफ निशान है अपने, तो मैं यहाँ से इसको हटा लूँगा।
ये दोनों को खोल दिया हमने, बाहर तरफ हमारा सीधा है, इसको यहाँ रखेंगे ऐसे। अभी देखिए ऐसे अगर हम सीधा जॉइंट कर देंगे ना, जैसे ऐसे, तो यहाँ पर कोना उठ जाएगा जो कि बिल्कुल भद्दा लगेगा वन टक्स के हिसाब से। वन टक्स में आपको ऐसे ही डाट लगाना है, वन टक्स में आपको ऐसे डाट लगाना है जैसे मैं आपको बताऊंगा, ध्यान से देखना। ये रख लिया मैंने बरोबर, यहाँ पर ऐसे मैं सिलाई रखूँगा, ठीक है। अब कंट्रास्ट कलर का धागा है, सिलाई भी आपको दिखेगी बरोबर से। तो यहाँ पर देखिए पहले मैं दोनों धागों को, दोनों कपड़ों को ऐसे मिला लूँगा, ये देखिए ऐसे, और आधा इंच की हमको सिलाई लगाना है। अभी देखिए यहाँ पर कैसा हो गया ये, इसको हमको ऐसे पकड़ना है यहाँ पर, और जहाँ पर हमारा ये देखिए ऐसे बढ़ रहा है ना, इसको ऐसे निकालना है। देखिए ऐसे कर कर, जैसे ये जो बढ़ रहा है इसको ध्यान से रखना, यहाँ पर जहाँ निशान है यहाँ लाना, ऐसे करना इसको। और देखिए नीचे वाला भाग अपना थोड़ा छोटा पड़ रहा है, मतलब सीधा है वो, और ये उरेब है तो ये खिंचा रहा, तो हमको ऐसे इसको ध्यान से सिलाई को लगाना है। देखिए मैं लगा रहा हूँ, मैंने ये जो कपड़ा है ना देखिए इसको ऐसे मोड़ दिया, यहाँ पर ध्यान से देखना मेरा हाथ कैसे है, ऐसे मोड़ दिया। तो ये मोड़ने के बाद अपनी ड्राइंग ऑटोमेटिक आ जाएगी, ये देखिए ऐसे। ठीक है दोस्तों, ये आपको क्लियर समझ में आ गया। अगर इसको सीधी सिलाई लगाएंगे तो इसमें मज़ा नहीं आएगा, आपको ऐसे लगाना है घुमाकर। अभी देखिए इस तरफ मैं ऐसे पलटा दूंगा, इस तरफ ऐसे नाखून लगा दूंगा बरोबर से, और यहाँ देखेंगे, देखिए यहाँ पर कोना नहीं आएगा, ऐसे रखेंगे इसको हम, तो यहाँ पर ऐसे ये बिल्कुल बरोबर दिखने लग जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो ये डॉट लगाने का तरीका आपको कैसा लगा ज़रूर बताना कमेंट में। देखिए यहाँ पर टोटल निशान है, ऐसे रखूँगा मैं। अब ये वाला डॉट है ना, मैं क्या करूँगा, ये उरे वाला भाग है, इसको ऊपर रखना है क्योंकि हमको ये दिखना चाहिए कि कितना घुमाना है। ऐसे पकड़ेंगे यहाँ पर, ये निशान को यहाँ पर पकड़ेंगे ऐसे, और यहाँ लगाएंगे। ये देखिए ऐसे घुमा करके हमको सिलाई लगाना है। ये देखिए अब यहाँ पर हम सिलाई लगा देंगे जैसे हमने दूसरी तरफ लगाई ऐसे। देखिए ये यहाँ पर मिला दूंगा मैं, और इसको देखिए ऐसे मिला करके बरोबर सिलाई लगा देंगे ऐसे। अब क्या करना है दोस्तों, यहाँ पर ये जो जगह है ना, यहाँ पर एक दो तीन ऐसे छटके लगाएंगे। इस तरफ भी देखिए यहाँ पर एक दो तीन, और अगर आपके पास इंटरलॉक है तो आप इंटरलॉक जब मारेंगे ना तो ऐसे खींच के इंटरलॉक मार देना, बहुत अच्छा शेप आएगा इसका। ठीक है, अभी मैं दूसरी तरफ का भी पलटा दूंगा। यहाँ पर फ्रंट की तरफ हमको पलटाना है और देखिए इतना बढ़िया तरीके से ये दोनों डॉट हमारे आ जाएंगे। यहाँ पर आपको बिल्कुल फिनिशिंग दिखेगी, सिर्फ पॉप उठेगा यहाँ पर इतनी जगह पर, और ये जहाँ से हमारी क्रॉस पट्टी जाती है ना उस जगह पर बिल्कुल आपको ऐसे प्लेन दिखने वाला है। ऐसे ही ये इधर भी ब्लाउज बिल्कुल प्लेन हो जाएगा जब यहाँ पर देखिए ऐसे कफ रख देते हैं ना अपन तब। ठीक है दोस्तों, आपको क्लियर समझ में आ गया। दोनों तरफ के मैंने डॉट लगा दिया। अब हुकाई की पट्टी लगाएंगे। यहाँ पर आपको ध्यान रखना है, हाथ तरफ हम लोग हाई की पट्टी लगाते हैं ऐसे। जो हाई की पट्टी हमको ऐसे रखना है, यहाँ पर ऐसे रख लेना है। नीचे हम डायरेक्ट Western Patti लगाने वाले हैं ऐसे, यहाँ पर इधर, और देखिए इस तरफ भी अपने को सिलाई लगा देना है। ये लग गई मेरी सिलाई। देखिए बार बार मशीन धागा तोड़ती है, तो उसके लिए क्या करिए आप, ये सिलाई का है ना, बार बार धागे को अलग मत हटाइए। अगर यहाँ से उतारना ही है हमको तो एक ये टुकड़ा ले लीजिए ऐसा और इस पर से उतार दीजिए। अब हमारा धागा नहीं टूटेगा बार बार। आपने देखा दो तीन बार धागा टूट गया हमारा। तो ये देखिए यहाँ पर इसको लेंगे, अभी ये हो गया हमारा। अब हमको हुक पट्टी बनाना है। ये हुक पट्टी रखेंगे यहाँ पर और ये हुक पट्टी को ऐसे रखकर हमको सिलाई लगाना है। ऐसे ये जो टुकड़ा है हमारा इसको वापस यहीं पे रख देंगे हम ऐसे कर कर। आप क्या करना है, इस पे एक किनार वाली सिलाई लगाना है, ऐसे घुमाइए। अगर आप प्लेन ब्लाउज बना रहे हैं इस प्रकार से तो डायरेक्ट बस इस पर सिलाई लगा दीजिए ऐसे। ये हमारी हुक पट्टी भी बन गई है। अभी देखिए दोस्तों यहाँ पर ये हुक पट्टी रख दी हमने बरोबर से ऐसे, और देखिए गला कितना प्यारा लग रहा है। आप भी इस प्रकार से ब्लाउज की cutting और stitching करिए। ऐसे रखेंगे यहाँ पर और ये डॉट को दोनों तरफ से बरोबर रखकर कंप्लीट कर देना है। ऐसे यहाँ पर भी धागा नहीं तोड़ना है आपको और ऐसे कोई भी कपड़ा यहाँ पर लगा देना है। अभी देखिए इस तरफ भी डॉट लगाना है।
ऐसे, और यहाँ तक हमारा डॉट बरोबर जाएगा। ये देखिए हमारे दोनों डॉट लग गए हैं। अभी यहाँ पर ऐसे नाखून लगाना है, फिनिशिंग अगर चाहिए तो नाखून लगा लेना। और देखिए ये बिल्कुल सीधा हो गया है, इसको छोड़ दीजिए। यहाँ पर Western Patti लगाएंगे हम, गले पर Western Patti लगाएंगे और आगे भी। तो देखिए अब हमको क्या करना है, डायरेक्ट शोल्डर जोड़ना है। तो शोल्डर हम क्या करेंगे, यहाँ पर अंडरग्राउंड जोड़ लेंगे, क्योंकि अंडरग्राउंड जोड़ने से यहाँ पर अच्छी फिनिशिंग दिखती है। ये सीधे के ऊपर सीधा रखा मैंने, यहाँ पर देखिए ऐसे आधा हेम्बर की सिलाई लगाइए, दूसरी तरफ का यहाँ रखिए, यहाँ पर सिलाई लगाइए। अभी देखिए इसको अंडरग्राउंड करना है। मैंने आज video डाला था, उसमें बताया है कि यहाँ पर आपको क्या ध्यान रखना है, कहाँ तक आपको इसको सीधा रखना है। अगर ये ऐसे सीधा जुड़ गया ना तो आप भूल जाइए कि आपका शोल्डर कभी भी उतरने वाला है, ठीक है। ऐसे रखेंगे यहाँ पर और इस तरह सिलाई लगा देंगे। ये देखिए आपको समझ गया होगा, ये अंडरग्राउंड हो चुका है। अब यहाँ पर कोई भी धागा नहीं दिखेगा। ऐसे stitching को बढ़िया ध्यान से करिएगा। अभी इसको देखिए, यहाँ पर इसको पलटाइए और इस पर भी सिलाई लगा दीजिए। जब भी आप मशीन नीचे उतारेंगे तो ऐसे आगे पीछे कर देना है। और देखिए यहाँ पर ये निखा नस ये मैंने नाखून का निशान लगा दिया। अब हमको क्या करना है, इस पे आस्तीन चढ़ाना है। आस्तीन चढ़ाने से पहले हमको आस्तीन को तैयार करना है, ठीक है। तो चलिए आस्तीन को तैयार करते हैं। तो अब मैं यहाँ पर आस्तीन तैयार करूँगा। उसके लिए क्या करूँगा, ये मेरा कपड़ा है, स्क्वायर में है कटा हुआ, इसको ऐसे उरेब रखूँगा मैं। Western Patti अगर बनाएंगे तो ऐसे उरेब कपड़े को रख लेना है, नाखून लगाना है ऐसे। और यहाँ पर देखिए ऐसे रखिए, डेढ़ इंच का कपड़ा चौड़ा हमको cutting करना है, ठीक है। ध्यान रखना, डेढ़ इंच चौड़ा कपड़ा cutting करेंगे। ये मैंने निशान लगा दिया, ऐसे ही यहाँ पर निशान लगाऊंगा और इसको पूरा कट कर दूंगा। देखिए इसी प्रकार से मैं पूरी पट्टी कट कर लूँगा। अभी देखिए दोस्तों, ये मैंने सभी पट्टियाँ cutting कर ली है, डेढ़ इंच की इसकी चौड़ाई रखी है। अब हमको ऐसे कर कर इनको जॉइंट मार देना है। चलिए ये देखिए ऐसे कर कर और ये देखिए मेरा जॉइंट लग गया है। जॉइंट ऐसे लगाना है कि हमारी पट्टी बिल्कुल ऐसे सीधी बनना चाहिए, आड़ी टेढ़ी नहीं बनना चाहिए। ऐसे ही मैं पूरी पट्टियों को जॉइंट कर लूँगा। अभी देखिए मैंने सारे जॉइंट यहाँ पर लगा लिए हैं। सारे जॉइंट लगाने के बाद इनको सबको ऐसे चिरवा कर लेंगे हम। चिरवा करने से क्या होता है, जब हमारी पट्टी ऐसी पलटती है ना तो यहाँ पर मोटा नहीं होता है, बिल्कुल बढ़िया बन जाता है। पट्टी के कपड़े चिरवा कर लूँगा। अभी देखिए ये पूरी पट्टी बन गई हमारी, कितनी लंबी पट्टी बन गई है आपने देखा ना, जरा सा कपड़ा था। अब इस पट्टी से हम क्या करेंगे, सभी जगह Western Patti लगाएंगे, कमर में, गले में और स्लीव में। तो चलिए पहले स्लीव में लगाते हैं। ये हमारी स्लीव है। कभी भी आप आस्तीन बनाएंगे ना तो ऐसे चाक का निशान लगाना है ऐसे, ताकि हमको मालूम रहे कि कौन सा उल्टा है और कौन सा सीधा है। ये पट्टी को यहाँ रखना है इस प्रकार से और चलाना है। अभी देखिए ये जो पट्टी है ना, इसको हल्की सी जब आस्तीन में बनाएंगे ना तो हल्की सी ऐसे खींच के रखना है, हल्की सी, ज़्यादा नहीं। और देखिए आधा इंच की सिलाई लगाएंगे हम और ऐसे कर कर इसको चला देंगे। ऐसे ही मैं दूसरी तरफ चलाऊंगा। करेंगे इस पट्टी को ऐसे मोड़ेंगे, ये देखिए इस प्रकार से ये मोड़ दिया हमने। अब हमको इस पट्टी को इस तरफ मोड़ना है। तो देखिए यहाँ पर ऐसे रखना है, ये रखा मैंने, और जितना हमारा बाहर कपड़ा जा रहा है इसको जाने देंगे। डायरेक्ट हम इस पर ऐसी लगाएंगे, लेकिन ऐसी लगाने से पहले क्या होता है, हमारा नीचे वाला कपड़ा ऊपर आ जाता है। तो कभी भी ऐसी डायरेक्ट नहीं लगाना है, आपको क्या करना है, ऐसे पलटाना है इस तरफ। ये यहाँ पर ऐसे कपड़े को रखना है, ये देखिए इस प्रकार से यहाँ पर, और इस पर लगाना है किनार वाली सिलाई। यहाँ रखेंगे, ये चलाया हमने। अभी देखिए ऐसी सिलाई लगाने से क्या फ़ायदा होगा दिखेगा आपको। ये देखिए ये लगा दिया मैंने सिलाई। अभी ये मुड़ गई हमारी। अब ऐसे पलटाएंगे, ये सीधा भाग है हमारा, तो सीधे भाग पर हमारा ये सुंदर दिखना चाहिए। तो हम क्या करेंगे, अब ऐसे पलटाएंगे और ये जो नीचे कपड़ा दिख रहा है ना, इसको ऐसे धक्का देंगे बरोबर से, देखिए ऐसे कर कर, और इस पर सिलाई लगाएंगे इस तरफ। तो ऑटोमेटिक हमारी दो सिलाई वाली पट्टी तैयार हो जाएगी।
ये देख लीजिए आस्तीन पर हमारी पट्टी बनकर कंप्लीट हो गई है। ऐसे ही मैं दूसरी तरफ की भी आस्तीन कंप्लीट करूंगा। ठीक है दोस्तों, वीडियो कैसे लग रहा है ज़रूर बताना। वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक कर देना। और आगे देखिए अब हम बनाएंगे कमर पर पट्टी, इसके बाद में गले पर पट्टी कैसे बनाना है। गले पे क्योंकि राउंड रहती है वहाँ पर कैसा होगा चलिए बताता हूँ। अगर आप नया नया टेलर का काम सीख रहे हैं तो आप इस तरीके से आस्तीन को लगाएंगे। ये बैग है हमारा, इस आस्तीन को रखेंगे हम यहाँ पर, देखेंगे ये हमारा टक्स वाला हिस्सा है ना, जो कट लगा वाला, ये फ्रंट का है और ये बैग है। तो बैक तरफ हमको कैसे चढ़ाना है, ऐसे रखना है। ये देखिए ऐसे रखकर अब हमको क्या करना है, यहाँ पर ऐसे मिलाते जाना है। ये देखिए इस प्रकार से ऐसे कर कर, और ये देखिए बिल्कुल बरोबर, क्योंकि हमने cutting बरोबर करी तो बरोबर आना ही है। ठीक है, तो फिर भी हम क्या करते हैं, हम अगर नया नया टेलर का काम सीख रहे हैं, अभी नया नया ब्लाउज बनाना सीख रहे हैं, तो मैं यहाँ पर ऐसे सेंटर में रखता हूँ। सेंटर आपका कभी भी फेल नहीं होना चाहिए ब्लाउज में। ऐसे रखेंगे हम और इस तरफ पहले चढ़ाएंगे फ्रंट की तरफ। ये देखिए इस प्रकार से। यहाँ पर हाथ पर ध्यान दीजिएगा, मेरी उंगली होने पर इसके हिसाब से आपको चलाना है। अभी देखिए यहाँ देखेंगे हम, ये हल्का सा एक सेंटीमीटर बड़ा हो रहा, तो क्या करना है, नीचे वाले पल्ले को हल्का सा राउंड में खींच देना है। ये देखिए मैंने खींच दिया और ये बिल्कुल बरोबर आ गया। ये देखिए दोस्तों, ये बिल्कुल बरोबर आ गया है हमारा। यहाँ पर आपको दिख रहा है एक जैसी सिलाई लगाना है ऐसे। अब हमको पलटा लेना है इस तरफ से और यहाँ पर सिलाई लगाना है। देखिए मैंने यहाँ पर वापस यहीं पर सिलाई ले आया। अब इस तरफ चढ़ाएंगे हम, क्योंकि सेंटर फेल नहीं होना चाहिए आस्तीन चढ़ाते वक्त, कभी भी ध्यान रखना है। और ऐसे बरोबर से अगर आपको ऐसा मैग्नेट चाहिए तो हमारे पास मिल जाएगा आपको, बहुत मैग्नेट प्रेशर फुट सभी मिलते हैं। यहाँ पर ऐसे रख लीजिए तो आपको दिख जाएगा कि हमारा आधा इंच दब रहा है या ज़्यादा दब रहा है या कम दब रहा है, तो ये काम कर देता है ऐसे। ये देखिए, और ये देखिए ये तो बिल्कुल बरोबर आ गया यहाँ पर। तो बस ऐसे रखना है, आधा इंच चौड़ी सिलाई मारना है। ये देखिए दोस्तों ये कंप्लीट हो गई। अभी इस पर भी डबल सिलाई लगा दीजिए यहाँ पर। अभी ये हो गए हमारी आस्तीन भी चढ़कर कंप्लीट। अब जो ये रेगुलर सिलाई करते हैं ना, उनके हिसाब से हम आस्तीन चढ़ाएंगे। तो हम कैसे चढ़ाएंगे, यहाँ रखेंगे इस तरफ, ठीक है। और ये भी फ्रंट है हमारा आगे, ये आधा इंच का दाब रखेंगे यहाँ पर और इसको देखिए मैं चढ़ाना चालू कर दूंगा। अब ये रेगुलर आस्तीन चढ़ाते हैं तो ऐसे चढ़ा लेना है।
यहाँ देखना है हमारा सेंटर आ रहा है, नहीं नहीं आ रहा तो हल्का सा धक्का देना है, जिराव देना है ऐसे कर कर। अभी यहाँ से ऐसे रखना है हाथ को, और देखिए मेरे मैंने आस्तीन को ऐसी पकड़ी है पूरी ऊपर और ऐसे चला रहा हूँ, ठीक है, ऐसे जमा करके, और इसको धक्का दो थोड़ी सी, बस ये क्लियर हो गया दोस्तों। अब यहाँ पर डबल सिलाई लगाना है। देखिए दोस्तों, जब आप ये डबल सिलाई लगाते हैं ना तो कपड़े को ऐसे खींच के लगाना है, क्योंकि पहली सिलाई तो हम धक्का कर लगा देते हैं तो कपड़ा कई बार ऐसा जिराव में आ जाता है, तो आस्तीन टाइट होने का डर रहता है। जब दूसरी सिलाई लगाएंगे तो कपड़ा थोड़ा खींच के लगा देना। अभी हम यहाँ देखेंगे कि हमको Western Patti नीचे लगाना है कमर में और यहाँ पर गले में। तो उससे पहले क्या करेंगे, ऐसे रखेंगे हम ब्लाउज को, ये देखिए इस प्रकार से यहाँ लेंगे, ऐसे रखेंगे बराबर से। ये देखिए यहाँ पर ये बीच में निशान लगाएंगे। अभी ध्यान रखना है, ये हमारी हुक पट्टी है, हुक पट्टी सेंटर के निशान पर ऐसे रख लेंगे बराबर से, यहाँ पर ऐसे कमर रख लेंगे बराबर से। देखिए ये ऐसे बराबर मिला करके ये बिल्कुल एकदम बराबर आ रहा है, यहाँ से ऐसे ये रख लिया मैंने। अभी इधर देखेंगे हम, यहाँ पर जब हम ऐसे ब्लाउज बनाते हैं ना Western Patti अखंड लगा करके, तो इस चीज़ का ध्यान रखना। देखिए अपनी cutting अगर फिक्स रहेगी ना तो ये ऐसे बराबर आ जाएगा। यहाँ से हमारी साइड जॉइंट होगी, कहाँ पर से, इस जगह से, ठीक है। तो अभी मैं क्या करूँगा, इसको ऐसे रख लूँगा और साइड को पूरी अंडरग्राउंड कर दूँगा। ये लग गई हमारी सिलाई। यहाँ पर देखिए अभी हमको ऐसे रखना है। अब एक तरफ बरोबर है तो दूसरी तरफ भी बरोबर आएगा, तो यहाँ कुछ नहीं नापना है, ऐसे रख लेंगे और ऐसे सिलाई लगाएंगे। अभी यहाँ देख लेंगे हमारा जो मार्क है ना, ये वाला, ये मार्क और ये मार्क, जैसे हमारा cutting के समय मार्क आया उसी प्रकार ये यहाँ पर दोनों मार्क मिल जाएंगे। ये देख लिया दोस्तों आपने, इसको मैंने साइड को जॉइंट कर दिया हूँ। अभी ये हमारी पट्टी है, इसको कमर में लगाएंगे हम।
तो इस तरफ से शुरू कर देता हूँ यहाँ रख करके। ये देखिए यहाँ पर भी आपको क्या करना है, आधा इंच का दबाव देना है। आधा इंच का दबाव देना है तो ये मैग्नेट को बुलवा लेना, आपको आपके पास नहीं मिलेगा तो हमारे पास मिल जाएगा, हम पहुंचा देंगे। कोरियर चार्ज एक्स्ट्रा लगता है। यहाँ रखेंगे ऐसे, ठीक है। और यहाँ पर देखेंगे आधा इंच की सिलाई चाहिए हमको ऐसे। अब इससे बाहर नहीं जाएगा ये। अभी ये जो पट्टी रहेगी ना हमारी, इसमें ये जो कपड़ा रहेगा इसको हल्का जिराव में देना है और इसको थोड़ा सा खींचना है, जैसे आस्तीन में बताया था। इसको अगर हमने इसको खींच दिया और इसको जिराव में दे दिया तो ये जो नीचे की कमर है ना इसी पलटी खाएगी। तो इसका ध्यान रखना, कमर आपकी कभी भी पलटी नहीं खाएगी, ऊपर नहीं चढ़ेगा ब्लाउज। तो ऐसे देखिए यहाँ रखा मैंने, ये देखिए यहाँ पर रखूँगा मैं, हल्का सा मैंने ये जो कपड़ा है इसको जिराव दिया। ऐसा ध्यान रखना है आपको, हर ब्लाउज में ऐसे ही करना है अगर पट्टी वाला बना रहे हैं तब ऐसे। तो इससे क्या होता है, ये जो ये वाला कपड़ा रहता है ना कभी भी तनता नहीं है, बिल्कुल फिनिशिंग में बैठ जाता है। कमर कम रहती है, चेस्ट ज़्यादा रहता है। यहाँ पर अगर खिंचाव आ जाएगा तो ऊपर झोल आ जाएगा, ठीक है ना। तो देखिए जैसे पाइपिंग चढ़ाते हैं ना उसी तरह से इसको चढ़ाना है, थोड़ा सा ऐसा खींच कर। ये देखिए मैंने यहाँ पर पूरा चढ़ा दिया यहाँ से वहाँ तक। अब हमको क्या करना है, दो सिलाई तो दिखाना है, जैसे हमने यहाँ दिखाई, तो हम कमर में भी क्या करेंगे, आस्तीन की ही तरह पर ऐसे पकड़ेंगे। जितना हमने कपड़े का दबाव दिया है बस उतना ही कपड़ा मोड़ना है, नीचे दबाव वाला कपड़ा मोड़ना नहीं है यहाँ पर। अगर हम बारीक पट्टी बनाएंगे तो नीचे का कपड़ा कट कर देंगे, ठीक है ना। अब लगाएंगे सिलाई। अभी देखिए ये यहाँ पर लगकर कंप्लीट हो गई हमारी सिलाई ऊपर वाली। ऐसे इसको यहाँ से कट कर देंगे। अभी देखिए जो भी हमारे पास कपड़ा इसका मुड़ा है ना, इसको अपने को ऊपर मोड़ देना है। अब यहाँ पर जैसे ऊपर बढ़ता है, लेकिन यहाँ पर जब मोड़ेंगे ना तो ये जो उरेब में कपड़ा है हमारे पास, तो ये बरोबर खींचा कर लगेगा। चलिए देखिए कैसे खींचा कर लगता है। यहाँ मोड़ेंगे ऐसे, इसको ऐसे मोड़ देंगे और इस पर सिलाई लगाएंगे। अभी देखिए यहाँ पर सिलाई लगाऊंगा मैं, ऐसे। और जब भी आप ये पट्टी पर सिलाई लगाएंगे, नीचे का कपड़ा ऐसा खींचना है और ऐसे रखना है। अभी देखिए यहाँ हुक पट्टी पर भी हमको इसको ऐसे अंदर मोड़ना है और यहाँ पर अंदर लगा देना है। अगर जो भी कपड़ा हमारा बाहर दिखेगा उसको अंदर ऐसे धकल देना है बरोबर से, ऐसे, ठीक है। ऐसे लगा करके इस पर कंप्लीट सिलाई कर देंगे। नीचे डॉट का कपड़ा कभी बाहर जा रहा तो ऐसे खींच लीजिए। अभी देखिए दोस्तों कितनी प्यारी फिनिशिंग में ये पट्टी लग गई हमारी। इधर भी देखिए बिल्कुल प्लेन है और आपका ब्लाउज भी इधर ऊपर उठेगा नहीं, क्योंकि हमने पट्टी को खींच के लगाया। खींच के नहीं लगाते तो ये ऐसी उठने लग जाती है, ठीक है ना। अभी देखिए दोस्तों ये हो गया हमारा। हमको ये आस्तीन को पलटाना है ऐसे कर कर। ये देखिए बाहर आ जाएगी आस्तीन हमारी इस तरह से, ये देखिए। और यहाँ पर देखिए ऐसे पलटाएंगे हम, यहाँ पर एक सिलाई लगा देंगे पहले किनार वाली। अभी देखिए दोस्तों ये जो आपकी सिलाई है ना हमेशा एक जैसे सीधी आएगी। यहाँ पर हमने क्या किया है, साढ़े ग्यारह की आस्तीन गुलाई है तो पौने छः पर एक निशान लगाएंगे इतना। यहाँ पर देखिए एक निशान हमारा यहाँ पर लग जाएगा, ये देखिए ऐसे, ठीक है दोस्तों। तो आपकी जो सिलाई है ना साइड की बिल्कुल सीधी आएगी हमेशा। इसी तरीके से आपको cutting करना है जैसे मैंने आपको cutting बताई है। और ये साइड देखिए ऑटोमेटिक जुड़ जाएगी आपकी। अभी देखिए दोस्तों ये डबल सिलाई लगा दीजिए, टाइट ढीला करने के लिए काम में आ जाती है। ये देखिए दोस्तों आपकी भी बिल्कुल सिलाई ऐसी फिक्स सीधी आ जाएगी और ये ब्लाउज कभी ऊपर भी नहीं चढ़ेगा, बिल्कुल फिक्स दिखेगा। अभी इसको हम पलटा कर आपको दिखा देते हैं। ये देखिए यहाँ पर ये भाग देखिए और ये भाग देखिए बिल्कुल बरोबर आ गया। अभी हम ऐसे ही दूसरी तरफ का चढ़ाएंगे, ऐसे लेंगे, इसको सीधा कर लेंगे यहाँ पर। अब हमको क्या करना है, ऊपर से सिलाई लगाना है, ऐसे रख देंगे।
इसको यहाँ बाहर निकालेंगे ऐसे। अभी ये जो निशान है हमारा आस्तीन का, ये बरोबर साढ़े ग्यारह पर है, तो यहाँ ही लगाएंगे हम, इसको ऐसे कर लेंगे। और देखिए यहाँ पर कहाँ पर आ रहा है हमारा निशान, इस जगह पर, तो यहाँ पर ऐसे मिला लीजिए थोड़ा सा और ऐसे लगा दीजिए, ठीक है। अभी यहाँ नीचे की तरफ जहाँ निशान जा रहा है हमारा वहीं से जाने देंगे। और ये लग गई हमारी कमर पर भी सिलाई। अभी ऐसे ही हमको यहाँ करना है, ऐसे ये लगा दी हमने पूरी सिलाई। अभी देखिए दोस्तों आपको कैसे लग रहा है ब्लाउज ज़रूर बताना। यहाँ पर देखिए ये सिलाई, यहाँ पर देखिए पट्टी का कोना, और यहाँ पर भी देखिए ये पट्टी हमारी लग गई है। और यहाँ पर लगाएंगे इस पट्टी को, तो देखिए यहाँ रखा मैंने, और हम आधा इंच कर लेंगे अब ऐसे। जितनी हमारी यहाँ पर पट्टी है उतनी ही गले पर चाहिए। पट्टी पर हाथ कैसे रखना है, ऐसे रखना है बरोबर से। देखिए जैसे मैंने हाथ रखा है इसी प्रकार से। अगर अपना टर्न है तो ऐसे रख लीजिए थोड़ा सा। इस पट्टी पे हाथ ध्यान से देखिए कि मैं पट्टी को कैसे खींच रहा हूँ। बार बार बोलने की ज़रूरत नहीं है आपको, बार बार मेरे जो हाथ है ना इस पर ध्यान देना है अगर परफेक्ट सिलाई सीखना है तब। ये देखिए इस प्रकार से हमने खींच कर कपड़ा बाहर निकाल दिया है, ठीक है, इतना। अभी क्या है दोस्तों, यहाँ पर हमको Western Patti बनाना है। तो देखिए पट्टी जब लगाते हैं ना अपन, तो गले पर देखिए ऑटोमेटिक अंदर की तरफ जा रही है, ठीक है। तो जब ऐसी अंदर तरफ जाएगी अपनी पट्टी तो इसको हम यहाँ मोड़ लेंगे ऐसे, और फिर इधर पलटाएंगे तो बिल्कुल फिनिशिंग में दिखेगी। कैसे दिखेगी चलिए बताता हूँ। यहाँ रखेंगे, इसको ऐसे रखना है आपको, और इस तरफ ये किनार पर सिलाई चलाना है, बीच में नहीं। यहाँ पर अगर सिलाई चलाएंगे तो ये कपड़ा ऐसा टर्न नहीं होगा, है ना। तो पहले सिलाई कहाँ चलाना है आपको, इस तरफ। और ये पट्टी बनाने का तरीका सभी लोग नहीं बताते हैं, इसके यूट्यूब पर बहुत कम video है Western Patti के। ऐसे आपको घुमाकर लगाना है। देखिए अभी हम इस पर पूरी सिलाई लगाएंगे और देखना आप कि बिना रिंकल के, बिना झोल के ये पट्टी कितनी सुंदर लगेगी, वो भी बिना प्रेस के।
अभी देखिए यहाँ पर मैंने इसको पूरी कंप्लीट कर दी है एक किनार की सिलाई लगा करके। आपको भी ध्यान रखना है, जैसे मैंने बनाया है ऐसा ही बनाना है। अभी यहाँ देखिए हमको ये देखना है जब पट्टी पलटाएंगे तो कोई कपड़ा बाहर नहीं दिखना चाहिए। तो जहाँ पर भी हमको ज़्यादा लग रहा है इसको काटना है। आज देखिए दोस्तों यहाँ पर ऐसे पलटाएंगे हम इसको, देखिए इस तरफ पलटाएंगे हम। और यहाँ पर देखिए पहले जैसे हुक पट्टी है ना, यहाँ कड़क रहता है, तो ऐसे कर कर देखिए यहाँ रख लेना है ऐसे। अब आपको ये पट्टी लगाने के बाद में देखना प्रेस की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी इसको सही करने के लिए। तो थोड़ा सा इसको देखिए मैं और बाहर निकालूंगा, ऐसे कर कर रखूँगा, यहाँ ये रख लिया मैंने, ऐसे पलटाऊंगा ताकि हमारा ये कोने से मिलना चाहिए सिलाई ने। तो अब हम इसको सिलाई कैसे चलाएंगे, हम इसकी सिलाई चलाएंगे इस तरफ से। यहाँ लिया ऐसे, यहाँ आ गई। अब इस तरफ पलटाएंगे, क्योंकि यहाँ पर कोने पर अगर अपन सिलाई को नहीं लगाएंगे ना ऐसी तो खुला दिखेगा। जैसे यहाँ पर भी मैंने सिलाई लगाई है, कोने पर भी दिख रहा है ना, ऐसे ही मैंने गले पर भी लगाई है। तो अब देखिए अगर आपने यहाँ तक वीडियो देख लिया है तो वीडियो पूरा देख लेना। अब मेरे ये जो दोनों हाथ है ना, ये कैसे काम करते हैं पाइपिंग को बरोबर लाने में, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर मैं ऐसे रखूँगा हाथ को इस तरह से, ये देखिए ऐसे, और जो पट्टी है ना उसको अपन ऑटोमेटिक ऐसी गोल जमा देंगे। कैसे जमाएंगे चलिए, ये थोड़ी दूर अपन सिलाई लगाएंगे ऐसी धीरे से। अभी यहाँ रख देखिए, ये कपड़े पर हाथ रखा हमने, ये इधर रखा, ये चला दिया सिलाई इस पे किनार की हमने। यहाँ पर ऐसे हाथ रखेंगे, इधर रखा, ये चला दी सिलाई, ऐसे हाथ रखा यहाँ पर, ये चला दी हमने सिलाई। अभी देखिए ध्यान देना, पूरी पट्टी बनाते तक आप ध्यान से देखना, ऐसे। ऐसे देखिए बिल्कुल बरोबर से। यहाँ पर भी देखिए ये तरीका आप, ये जो पट्टी बनाने का तरीका है ना, आपके बहुत काम का है, क्योंकि कई ब्लाउज आपके पास ऐसे आएंगे जिसमें हमको पट्टी लगाना पड़ेगा, डिजाइन बनाना पड़ेगा, तब ये आइडिया आप लोगों के बिल्कुल बहुत काम में आने वाला है। अभी देखिए यहाँ रखा मैंने गोलाई में, बिल्कुल देखिए कितना बढ़िया गोल आ रहा गला हमारा ऐसे। और देखिए यहाँ पर ऐसे खींच दिया मैंने, अभी ही खींच लेना है। और अगर आपने अभी बरोबर से ऐसे चिपकाया नहीं इसको, तो फिर इसको कितनी भी प्रेस मारो ये बरोबर नहीं बैठने वाला, ठीक है। यहाँ पर ऐसी गोल बिना प्रेस के आ जाना चाहिए आपकी पट्टी। तो ऐसे मेथड सीखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। ये देखिए ये आ गई।
अब इस तरफ देखिए, यहाँ पर देख लीजिए दोस्तों, यहाँ पर भी कितनी बढ़िया पट्टी अपनी गोल आ गई है। ऐसे रखना है, ऐसे देखिए। अब ये यहाँ पर बरोबर नहीं बैठ रही है, तो देखिए कैसे करना है। जैसे आपने कभी ऐसे लगाया ना, तो यहाँ पर देखिए कितने सल आ जाएंगे। तो इसका सही तरीका क्या है मैं बताता हूँ आपको। ऐसे लेना है, ये हाथ को देखिए, ये हाथ है ना अपना, ऐसे रखना है, आपको प्रेस की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और इसको देखिए मैं रख रहा हूँ, ऐसे रखते जाइए, ऐसे देखिए यहाँ रखा मैंने और ये पट्टी को अब खींच दिया। कि कौन सी पट्टी को, इसको ऐसे खींचा मैंने, यहाँ खींचा मैंने, और देखिए ये पट्टी बिल्कुल प्रेस के जैसी चिपक गई। अभी यहाँ मोड़ेंगे हम और यहाँ पर बनाएंगे हाई पट्टी पर कोना। ये ओके हो गया दोस्तों। ये देखिए दोस्तों, ये हमारी Western Patti बन गई है। आप बताइएगा कि बिना प्रेस का ये बिल्कुल गोल आया है या नहीं आया है। अगर आपको Western Patti blouse बनाना सीखना है तो पूरा video देख लेना। अगर आपने video को कहीं स्किप किया है तो डबल से देख लीजिए, आपको बहुत सारे मेथड इसमें सिखाए गए हैं। दोस्तों video पसंद आए तो लाइक करना, चैनल पर न्यू है तो सब्सक्राइब करना।